हेलो एफ्रीवन वंडर मॉम चैनल में आप सबका स्वागत है अक्सर हम बजार से बहुती महंगे महंगे डिसिन्फेक्टेंट लिक्वीड्स खड़ित के लाते हैं लेकिन अगर हम इस लिक्वीड को घर पे ही बना ले और वो भी बहुती आसान तरीके से तो घर में बहुत से जिसको हम यूज के बाद फेक देते हैं लेकिन उस भी के वे सामान को फेकने के जगर अगर हम उसे फिर से हेजआ हो चली आज देख लेते हैं कि घर Help ही कैसे हम बोतल जिबानू नासक लिकुड्स बना सकते हैं तो संबी की जो छीलोके ते उसके कुछ चीलम करें को मैंने मिक्सि में ग्राइंड करिया था मुझ छाही तो पूरा जी कोला मैं कर सकते हैं तो खो कुछ फो कइन ग्राइं करते हैं अब शाय को अब इसको मैं यहाँ पानी में उबार लिया ve मोड़ा मोठी आप एक बड़ा बोतल पानी ले ले और उसमें चितना चिलका चिलका जितना है उस हिसाब ले मैं यहाँ पर जैसे 4 दिंट लिम्बू के चिलके थे तो मैं उसमें कुछ ग्राइन के लिए और बाकी सारा यहाँ पे देती, अब इसको पानी को उपालेंगे, कुछ देर उपलने के बाद आप देखिए का पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो जागा, यह पुरा ग्रीन कलर का हो जाएगा, जब ऐसा कलर हो जाएगा, अब इसमें मैं दे रही हूँ नमक, नमक का इस्तमाल क्यों कर रही ह नमक जो है, यह क्या होगा, हमारी इस लिकुईट को बहुत दिन तक अच्छा रखेगा, और सबसे बड़ी बात है, हम लोग अधिक तर बोलते हैं, कि हमारे घड़ों में अगर हम नमक पानी से पोचा लगाते हैं, या फिस साफ सफाई करते हैं, तो उसमें एक पॉजिटि हो, नमक आप अपने हिसाब से दे सकते हैं, इसमें कुछ बड़ी बात नहीं है, कि थोड़ा कम होगा, जादा होगा, तो कुछ नुकसान होगा, यहां जैसे मैं चार बड़ी चंबच चिनमक का यूज़ की हूँ, उबाल ले, उबाल लेने के बाल अब इसको ग्यास को मैं अब इसमें मैं कपूर का यूज़ कर रही हूँ, बहुत जादा नहीं, यहां पे मैं एक कपूर दे रही हूँ, कपूर को थोड़ा हाथ से मैं इसको डस्ट बना दूँगी और इस गरम पानी में डाल दूँगी, यह अपने आप आइसता इसता पूरा घोल जाएगा, अब इसको मैं ठंडा होने के लिए रख दूँगी, जब ठंडा हो जाएगा, उसके बाद मैं इसको बोटल में डाल दूगी, अब इसको बोटल में डाल के रखते हैं, और जब भी घर में पोचा लगाना हो, या कुछ फरनीचर साफ करना हो, जैसे मैं यहां पे देखिए, यह स्टेबिल को मैं साफ कर दिया, तो थोड़ा सा मैंने यहां पे रुमाल पे पानी ले लिया, यह देखिए, यह पुड़ा आइनी की तरह चमक पी रहा है, और साथ में इसका जितने भी आपका अगर इसमें कुछ जर्म था, वो भी मर गया, क्योंकि जैसे नमक, साथ में नि और देखिए, मतब जो चीज हम फेक देते हैं, उस चीज को फेकने की बज़े, अगर हम इस तरह से उसका इस्तमाल करें, तो कितने बच्चत हो सकते हमारे, एक तो हमारे घर का जो पॉजिटिव इनर्जी है, वो लौट आएगा, घर के सभी जर्म मर जाएंगे, और साथ मे इसके लिए हमें कुछ भी बजार से जाके महंगे से महंगे जिबानों ना सक फ्लोर क्लीनर खाइटने की भी जरूरत नी पड़ेगी, इस तरह से हम रिसाइकलिंग कर सकते हैं, वेस्ट प्रोडाक्ट्स का, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, ये बात आप हमें कमें इन बोक्स में बताना बिलकुल ना खुले, अच्छा लगने पर इसे ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर जरूर करें, सब्सक्राइब करने पर मेरी अगली वीडियो की नुट्फिकेशन आपके पास आजाएगी, अगली वीडियो में फिर से आप लोगों से मुलाकत हो की तब तक के लिए अलवीड़